Hey everyone, good morning all of you. कैसे हैं आप सब यूट्यूब फ्रेंड? आशा करती हूँ हम लोग सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। एंड मॉर्निंग हो चुकी है, मैं सोकर उठ चुकी हूँ और हमारे घर में ना बहुत ज़्यादा मच्छर लग रहे हैं गाइस, इसलिए हम लोग ना मच्छरदानी लगा के सोते हैं कमरे में भी। और मुरादाबाद में बहुत ज़्यादा मच्छर लगते हैं। और मैं आ, हमारा जो मॉर्निंग का क्लब होता है ना वो यहाँ पे स्टार्ट हो गया है, साढ़े छः बजे की उसकी टाइमिंग रहती है। तो अभी मैं साफ़ सफाई कर रही हूँ, हस्बैंड को निकाल दिया है बाहर और मैं जब झाड़ू लगा दूँगी उसके बाद वो यहाँ पे आके बैठ जाएंगे। तो आप लोग सभी बने रहिएगा ब्लॉग में, बाद में मैं बहुत सारे टिप्स देने वाली हूँ आपको फिटनेस से रिलेटेड एंड जितनी भी Housewife हैं उनके लिए बहुत सारी बातें मैं आज बताने वाली हूँ। तो आप लंबे टाइम तक आ, कैसे अपने आप को फिट रख सकते हैं, ऐसी बहुत सारी नॉलेज मेरे ब्लॉग में आपको मिलती रहेगी। और यहाँ पे अभी बच्चे सोए हुए हैं और मैं कर रही हूँ अभी घर की साफ़ सफाई और मैंने झाड़ू लगा दिया है अच्छे से। तो अब मैं अपने लिए ग्रीन टी लेकर आई हूँ बनाकर और बैठ के इसको मैं सिप सिप करके पीऊँगी। सुबह में ना गुनगुना पानी बहुत ही अच्छा रहता है हमारे लिए, बहुत तेज़ गर्म पानी आप ना पिएँ, वार्म वाटर आप पिए सुबह में, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ये, हमारे बॉडी में सेल्स को एक्टिवेट करने का काम करता है, जो हमारी पाचन क्रिया होती है उसको एकदम क्लीन और अच्छा करने का काम करता है ना। और उसके बाद ग्रीन टी लेने के बाद मैं आ गई थी किचन में, तो अभी मोटर चली है तो मैंने सोचा चलो पानी भर लेते हैं पीने का। और इधर मैंने दाल बनने रख दी है, तो जल्दी जल्दी मैं काम ख़त्म कर रही हूँ इसलिए क्योंकि आज मुझे कहीं पे जाना है चेकअप कैंप के लिए।
और आज सैटरडे
है, बच्चों का एग्ज़ाम भी है तो बच्चे जाएंगे एग्ज़ाम के लिए, उनके लिए मैं यहाँ पे दाल बना के रख के जा रही हूँ और वो चावल बना लेगी मेरी जो छोटी बड़ी बेटी है, तो ये चावल बना के घर पे खा लेंगी, दाल मैं बना के अच्छे से रख के जाऊँगी। और ये देखिए काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है, धूप निकल रही है और आज हवा नहीं चल रही है, दोपहर के बाद चलती है हवा बहुत तेज़ वाली, इस टाइम ना हवाएं बहुत ज़्यादा चल रही हैं, लेकिन अभी मॉर्निंग का टाइम है, धूप बहुत अच्छी है। और ये देखिए भोले शंकर का द्वार भी खुल चुका है, इधर होली की तैयारी हो रही है। ये बरगुले टूट के you know बना के रख दिए हैं, जो हमारे यहाँ तोड़ना बोलते हैं ना, गोबर लेके आते हैं, बरगुले तोड़ दो या बना के रख दो, है ना, गोबर लेके। तो हम लोग तो रखते नहीं हैं, अब यहाँ रेंट पे हम लोग रहते हैं और शहर में गोबर मिलना इतना आसान नहीं होता है। और मैं यहाँ पे अपने दांत साफ़ कर रही हूँ, उसके बाद मैं नहा ली थी और थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र मैंने अपने लगा लिया है, तैयार हो गई हूँ। मैं येलो कलर का सूट डाला है आज मैंने। और मेरे बच्चियों का भी टाइम हो गया है स्कूल जाने का, तो इन दोनों ने शेक ले लिया है।
और दोनों को शेक बना के दे दिया है और कुछ ब्रेड वगैरह रखे थे तो वो इन्होंने रोस्ट करके खा लिए हैं। और मैंने अभी दाल बना के रख दी है, अभी उसको तड़का नहीं लगाया है, बाद में उसको तड़का लगाऊंगी जाते टाइम पे। तो मैं अभी तैयार हो रही हूँ और सामान भी पैक करना होता है, अपनी भी पैकिंग करनी होती है, जो भी इम्पोर्टेंट सामान होता है वो लेके जाना पड़ेगा। आ, मशीन वगैरह, बुक, आ, जो checkup book, BMI checkup book होती है वो साथ में लेके जानी पड़ती है। तो मैं यहाँ पे आपको लिपस्टिक दिखा रही हूँ जो न्यू लेकर आई थी। सो, हम लोग निकल चुके हैं और घर से निकलते टाइम मैंने वीडियो शूट नहीं की थी क्योंकि सामान बहुत ज़्यादा था मेरे पास। आप देख सकते हैं मेरे पास बहुत बड़ा सा बैग है और उसे लेकर मैं आई हूँ अंजुम दीदी घर। तो ये अंजुम मैडम हैं जिन्होंने अपना 12 केजी वेट लॉस किया है। तो इनके रिजल्ट से बहुत लोग इंस्पायर हो रहे हैं, इनके आस पड़ोस में, इनके रिलेटिव। तो ये उन लोगों को अपने घर पे हमसे मिलवाने के लिए बुला रही हैं। तो एक ये आंटी आई हैं तो इनको डायबिटीज़ भी है और काफ़ी ओवरवेट भी हैं, बीमार रहती हैं, बहुत लंबे टाइम से दवाइयाँ इनकी चल रही हैं। एंड चांदनी मैम भी आ गई हैं, तो उन्होंने भी अपना दो महीने में साढ़े आठ किलो वेट लॉस किया है और जो उनको हेल्थ इश्यूज थे वो भी काफ़ी हद तक रिमूव हो गए हैं। जो पैरों में दर्द रहता था, हेडेक होता था उनको पहले से उन चीज़ों की वो दवाइयाँ मेडिसिन खा रही थी, बट अभी उनका सारी चीज़ों में रिलीफ है और वेट लॉस भी हो रहा है। और ये एक न्यू मैडम है जो आई हैं आंटी, इन्होंने इनका भी चेकअप निकल गया है, बस आ, इनका भी स्टार्ट हो जाएगा। और इतने सारे लोगों की हेल्प अंजुम दीदी ने की है, तो इनको हमने अपनी खुशी से एक दो छोटे छोटे गिफ्ट दिए हैं। तो ये अभी खोल के देख रही हैं। आ, हमने एक दिया है इनको फ़ोन फ़ोन का स्टैंड, क्योंकि जब मॉर्निंग का और इवनिंग का क्लब चलता है तो ये अपने फ़ोन को तकिए पे रख के और उससे अड़ेक लगा के तब ये उसमें अपनी मीटिंग को ज्वाइन करती हैं। तो हमने इस इनको ना फ़ोन रखने का एक स्टैंड दिया है और एक वर्कआउट करने के लिए एक टी शर्ट इनको दिया है और ये बहुत ज़्यादा खुश है। <laughs> तो बहुत अच्छा लग रहा था, ये फ़ोन रखने के लिए है और बहुत अच्छा रहेगा इनके लिए, इनको तकिए पे अब रखना नहीं पड़ेगा। तो हम लोग आए हैं अभी मार्केट में। ये अंजुम दीदी का बेटा है और उनकी एक बेटी है जो मेरे साथ में आए हैं। तो मैं इनको स्कूटी से ना घुमाने के लिए लेकर आई थी और यहाँ से हमने चॉकलेट वगैरह ली है। अभी हम घर पे जा रहे हैं और जो मेरे हस्बैंड हैं दुष्यंत सर, वो अभी दो जेंट्स आए हुए हैं तो तो उनका चेकअप निकालने लग गए थे और हम लोग आए हैं अभी घूमने के लिए। तो अब जाएंगे हम और इधर से जो अंजुम दीदी की लड़की है वो चला के लेके जाएगी स्कूटी। तो आप बने रहिएगा ब्लॉग में। और रही बात टिप्स की गाइस, तो मैं आप लोगों से यही बोलना चाहूँगी, अगर आप Housewife हैं तो आप अपनी सेहत का ध्यान खुद से ही रखिएगा, खुद ही रखिएगा, कोई दूसरा आपकी सेहत का ध्यान नहीं रखेगा, है ना। तो आप सुबह जल्दी उठिएगा, गर्म पानी पीजिएगा और कहते हैं सो के उठने के दो घंटे बाद ही हमारी बॉडी न्यूट्रिशन की डिमांड करती है तो उसे एक अच्छा न्यूट्रिशन यानी अच्छा खाना उसको बॉडी को दो घंटे के बाद चाहिए। तो आप सुबह का खाना या सुबह का जो भी नाश्ता लेते हैं वो इसके बिल्कुल ना करें और दिन की शुरुआत चाय से तो बिल्कुल ना करें, खाली पेट बिल्कुल भी चाय ना पिएँ और कोई भी मैदा वाला बिस्किट, नमकीन ये चीज़ें आपकी बॉडी को नहीं चाहिए, है ना। तो हम आ गए हैं अभी घर पे और हम लोग ना बहुत ज़्यादा खुश हैं और जो अदू है छोटा बेबी वो लेके गया था कि मुझे मामी के साथ घूमने जाना है। तो हम लोग उस घर आने के बाद फिर से किसी और के घर पे गए थे और उनसे मिलने के बाद हमें बहुत ज़्यादा लेट हो गया था क्योंकि जिन लेडीज़ से हम मिलने गए थे वो अपने पैरों पे अच्छे से चल नहीं पाती हैं, टिकटिकी लगा के चलती हैं, तो इसलिए उनसे मिलना ज़रूरी था और उधर से आने में हम लोगों को काफ़ी रात हो गई थी। तो मुरादाबाद में ये देखिए कितना सारा जाम है और मुरादाबाद में ना बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, आप देख सकते हैं। और अब क्या हो रहा है ना, ये रास्ते जो है बहुत चौड़े होके बनेंगे। और हम आ गए हैं अभी घर पे, रास्ते से मैं लेकर आई हूँ अपने लड्डू गोपाल के लिए लड्डू और बर्फ़ी लेकर आई हूँ। और हस्बैंड जी यहाँ पे इनका जो हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम है वो यहाँ पे चल रहा है। तो सैटरडे में चलता है हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम, वीक में एक बार हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम ज़रूर रखते हैं। एंड अभी रात हो चुकी है और यहाँ पे मैंने शेक बनाया है हस्बैंड के लिए, जो एक हेल्दी न्यूट्रिशन है और वो इवनिंग का खाना स्किप कर रहे हैं क्योंकि बेंगलोर में रह के आए हैं बीस दिन, तो उनका थोड़ा वेट बढ़ गया है, तो उसे भी कम करना बहुत ज़रूरी है, बट हेल्दी तरीके से है। तो ये हेल्दी न्यूट्रिशन है जो कि हमारी बॉडी की नीड को फिलफुल करता है। तो मॉर्निंग में इवनिंग में मैं ये देती हूँ और दोपहर में इनको दो रोटी, दो कटोरी दाल और सैलड वगैरह देती हूँ। और लो कैलोरी फूड है, अच्छे से वेट लॉस आसानी से हो जाता है। और अभी काफ़ी रात हो चुकी है तो मैंने पूरी किचन को अच्छे से क्लीन कर दिया है ताकि बिल्कुल भी गंदे ना रहे। रात में मैं किचन को बिल्कुल भी गंदा नहीं छोड़ती हूँ, स्पेशली किचन को। और जो भी बर्तन छोटे-छोटे हो गए हैं आ, वो भी मैं साफ़ करके रख दूँगी और दाल को मैंने आ, करके रख दिया है अलग से दूसरे बर्तन में। सो गाइज़, आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा है आपको और कुछ सीखने को नया मिला हो तो आप उसे ज़रूर अप्लाई करिएगा अपने ऊपर।
और आप अपना हेल्दी तरीके से वेट लॉस करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करें और अब स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ध्यान रखें। Bye bye guys.